दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Fantasy Army की एक और नई वीडियो के अंदर। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच में जो इस वर्ल्ड कप का मैच नंबर 17 आज आपको खेला जाता हुआ दिखेगा। इस मैच में कैसे आपको अपनी फैंटेसी टीम बनानी है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, किसको करना है कैप्टन, किसको करना है वाइस कैप्टन, सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। दोस्तों उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिस भी भाई ने अभी तक हमारे Fantasy Army चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलने चाहिए, तो बेल आइकन आप लोग यहाँ पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। अब आप लोग अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े ना, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है। इस वाले लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएंगे। एक तो ये तरीका हो गया टेलीग्राम से ज्वाइन करने का। एक दूसरा तरीका आपको बताता हूं, इस चैनल के Fantasy Army चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा, ये अबाउट का बटन दिख रहा है, इस पे क्लिक करके ना आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं टेलीग्राम ज्वाइन लिंक का लिंक है, इस पे क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं। तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी। तो दोस्तों जो तरीका मैंने आप लोगों को टेलीग्राम चैनल से जुड़ने का बताया है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। एक तो आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इस चैनल के अबाउट सेक्शन में चले जाइए, वहां पे मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, जाके जुड़ जाइए। क्योंकि टॉस के बाद की जितनी भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, चाहे वो प्लेइंग 11 हो, चाहे वो मेरे ऑडियो नोट्स हो, या फिर मेरी स्मॉल लीग की फाइनल टीम हो, सब कुछ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो यहां पर पसंद आती है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। 5000 लाइक का बहुत छोटा सा टारगेट आप लोगों के सामने रख रहा हूं। I hope कि आप 5000 लाइक कंप्लीट करवाएंगे, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहां से स्टार्ट करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले बात करते हैं वेन्यू के बारे में। मैच खेला जाएगा केंजिंगटन ओवल ब्रिजटाउन बारबाडोस में। बात करें अगर हम लोग यहां पर पिच के बारे में, तो आप लोगों को बता दूं ब्रिजटाउन के ऊपर ना अभी तक टोटल वर्ल्ड कप के 3 मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से पहला जो मुकाबला हुआ था नमीबिया और ओमान का, वो था बहुत ज्यादा लो स्कोरिंग मैच, क्योंकि वहां पर दोनों ही टीमें जो है कमजोर थी, तो इसलिए वहां पर लो स्कोरिंग मैच हुआ। दूसरा मैच हुआ यहां पर स्कॉटलैंड इंग्लैंड का, जहां पर स्कॉटलैंड ने 10 ओवर के अंदर 90 बनाए। उसके बाद मैच में बारिश इतनी आ गई कि भैया फिर यहां पर मैच रद्द हो गया वो वाला। तीसरा मैच हुआ यहां पर ऑस्ट्रेलिया ओमान का, जो कि यहां पर ठीक ठाक स्कोरिंग वाला था। ऑस्ट्रेलिया ने 164 बनाए थे, ओमान पे चेज नहीं हुआ था। तो तीनों मैचेस से मैंने एक चीज समझी है कि यहां की जो पिच है ना, एक तो यहां पर जो पावर प्ले होता है, चाहे वो पहली इनिंग का हो चाहे वो सेकंड इनिंग का हो, वहां पर तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिल रहा है, ठीक है। और इसी के साथ साथ मूवमेंट के साथ साथ तेज गेंदबाजों को एक्स्ट्रा बाउंस भी यहां पर मिल रहा है।
और जब पावर प्ले का फेज यहां पर खत्म हो जाता है उसके बाद बल्लेबाजी करना आसान है, फिर यहां पर जो पिच है वो बल्लेबाजों के लिए बेहतर हो जाती है। स्पिनर की अगर बात करूं तो स्पिनर के लिए टर्न नहीं है। जो तीन मैचेस यहां पर खेले गए हैं तीनों मैचेस में स्पिनर को टर्न नहीं मिला। हाँ, बस कमजोर जो टीमें थी वो स्पिनर्स को विकेट देके गई हैं, वरना आपको बताऊं जब वो दो अच्छी टीमों के बीच में मैच होगा ना तो स्पिनर के लिए उतना ज्यादा टर्न आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। तो बल्लेबाज और तेज गेंदबाज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये चीज अपने दिमाग में बिठा के चलिएगा। बात करते हैं यहां पर वेन्यू स्टैट्स के बारे में, तो आप लोगों को बता दूं यहां पर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के तेईस मुकाबले खेले गए हैं, जहां पर पहले बैटिंग करने वाली टीम ने सोलह मुकाबले, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने सात मुकाबले जीते हैं। आपको बता दूं चेज करना यहां पर थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि बारबेडोस ब्रिजटाउन की जो ये पिच है ना ये सेकंड इनिंग में स्लो हो जाती है, जिसके चलते चेज करना काफी ज्यादा यहां पर डिफिकल्ट हो जाता है। तो आज के मैच में जो भी टीम आपको पहले बैटिंग करते हुए दिखे, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया की टीम हो चाहे वो इंग्लैंड की टीम हो, उसके जीतने के चांसेस ज्यादा रहेंगे क्योंकि सेकंड इनिंग में पिच यहां पर स्लो डाउन होती है और ये हमने इस वर्ल्ड कप के मैचेस के अंदर भी देखा है। एवरेज स्कोर की बात करूं तो पहली इनिंग का जो औसतन स्कोर है वो एक सौ उनसठ रन है। दोनों ही टीमें अच्छी हैं तो आप मान सकते हो एक सौ पैंसठ एक सौ सत्तर के आसपास स्कोरिंग आपको देखने को मिलेगी। दो सौ वाली पिच आपको यहां पर देखने को नहीं मिलेगी। रीजन क्या है कि यहां पर तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलता है और बॉल थोड़ा सा यहां पर फंस के भी आती है, तो दो सौ नहीं बनेंगे, लेकिन एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ पचहत्तर के आसपास आपको स्कोरिंग यहां पर देखने को मिलेगी। बात करें अगर लास्ट के चार मैच के बारे में, सबसे आखिरी मुकाबला हुआ ऑस्ट्रेलिया ओमान का। ऑस्ट्रेलिया ने बीस ओवर में एक सौ चौसठ बनाए, ओमान की टीम बीस ओवर में एक सौ पच्चीस बना पाई। फिर मैच हुआ स्कॉटलैंड इंग्लैंड का, जो कि पर साइड दस ओवर का हुआ था। स्कॉटलैंड ने दस ओवर में नब्बे बनाए, फिर उसके बाद मैच में बारिश हुई तो मैच ये वाला रद्द कर दिया गया। फिर मैच हुआ ओमान नमीबिया का, जहां पर ओमान ने उन्नीस पॉइंट चार ओवर में एक सौ नौ बनाए, नमीबिया की टीम बीस ओवर में एक सौ नौ बना पाई। तो आप यहां पर देखेंगे कि यहां पर बल्लेबाजी उतनी ज्यादा आसान नहीं है। जब यहां पर ऑस्ट्रेलिया खेल रही थी तब उन्होंने एक सौ चौसठ बना दिए थे। क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का बैटिंग अटैक अच्छा है, इंग्लैंड का भी बैटिंग अटैक अच्छा है, तो इसलिए आपको मैंने बोला एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ पिछहत्तर तक की स्कोरिंग होगी। तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलेगा। यहां तेज गेंदबाजों को मूवमेंट था, यहां भी तेज गेंदबाजों को मूवमेंट था। इवन जो बारह दिसंबर आ, को मैच हुआ था यहाँ पर आ, इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज की सीरीज का पहला, वहां पर भी देखो रन बने थे और तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिला था। वेस्ट इंडीज की टीम स्पिन के आगे स्ट्रगल करती है, इसलिए उन्होंने पांच विकेट स्पिनर को दी है, वरना स्पिनर के लिए टर्न यहां पर नहीं है, ये चीज ध्यान रखो। तो बल्लेबाज और तेज गेंदबाज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। बात करें यहां पर हेड टू हेड की, तो ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड के बीच में टोटल अभी तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के अंदर तेईस मुकाबले खेले गए हैं। ऑस्ट्रेलिया ने दस, इंग्लैंड ने ग्यारह मुकाबले जीते हैं। भैया एशेज हमेशा टक्कर का ही होता है, ये आपको पता है, लेकिन मेरे हिसाब से इंग्लैंड के चांसेस थोड़े से ज्यादा है, क्योंकि इंग्लैंड का जो स्टाइल है यहाँ पर बेसबॉल वाला, अगर वो यहाँ पर चला तो इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया को पेल सकती है, वरना मैच टक्कर का होगा और एंड ओवर में ही जाके आपको पता चलेगा कि मैच का विनर कौन बनेगा। बाकी जो लोग अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े, सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन टेलीग्राम के ऊपर फ्री में आपको मिल रही है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, जाके जुड़ जाओ और जुड़ने के बाद आप खुद देखोगे कि मैच से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन फ्री में आप लोगों को टेलीग्राम पे मिल जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। बात करते हैं अब यहां पर सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया के बारे में। देखिए ऑस्ट्रेलिया की तरफ से टीम न्यूज की बात करूं तो ऑस्ट्रेलिया के सारे खिलाड़ी सिलेक्शन के लिए अवेलेबल है। अब आज के मैच में ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग 11 क्या रहेगी, इनका बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा, वो आपको बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा। देखिए David Warner Travis Head team के लिए ओपनिंग करेंगे। वन डाउन पे मिचेल मार्श, टू डाउन पे मैक्सवेल, फिर Marcus Stoinis, Tim David, Matthew Wade, Mitchell Starc, Nathan Ellis, Adam Zampa, Josh Hazlewood. आज के मैच में हो सकता है एलिस की जगह आप लोगों को यहां पर पैट कमिंस खेलते हुए दिख जाए, बाकी और कोई चेंज की मैं उम्मीद यहां पर नहीं कर रहा हूं। बाकी अब इनकी तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? देखो मिचेल स्टार्क चार ओवर पूरे करेंगे, एलिस चार ओवर पूरे करेंगे, एलिस की जगह अगर पैट कमिंस खेलेंगे तो वो चार ओवर पूरे करेंगे, जैम्पा चार ओवर पूरे करेंगे, हेजलवुड चार ओवर आपको पूरे करते हुए दिखेंगे। इसके अलावा आखिरी बचे हुए जो चार ओवर हैं वो यहां पर स्टोइनस, मैक्सवेल और मिचेल मार्श डालते हुए दिखेंगे, जिसमें से स्टोइनस के दो से तीन ओवर रहेंगे और एक से दो ओवर मिचेल मार्श के रहेंगे, और अगर जरूरत पड़ती है तो यहां पर मैक्सवेल से भी एक ओवर के आसपास यहां पे कराया जा सकता है, वो डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर। डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा? मिचेल स्टार्क कंफर्म है, मिचेल स्टार्क के साथ हेजलवुड आपको डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। अब इन सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड देखिए। सबसे पहले खिलाड़ी हैं डेविड वार्नर। देखिए डेविड वार्नर के बारे में आपको बता दूं, बल्लेबाज अच्छे हैं, हालिया दिनों में फॉर्म इनका अच्छा चल रहा है। इंग्लैंड के आगे देखो उतना तो अच्छा रिकॉर्ड नहीं है डेविड वार्नर का, मात्र 21 का एवरेज है, लेकिन इस मैदान पे खेलना पसंद करते हैं, 35 का एवरेज आपको इस मैदान पे देखने को मिलेगा। डेविड वार्नर वो बल्लेबाज है जो किसी भी टीम के आगे किसी भी मैच में 35 से 40 रन आपको बना के दे सकते हैं, भरोसेमंद बल्लेबाज हैं, फॉर्म डेविड वार्नर का अच्छा चल रहा है, इसलिए टीम में रखिएगा, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन मत करिएगा, ये चीज ध्यान रख के चलिए। उसके बाद यहां पर अगले खिलाड़ी हैं ट्रेविस हेड। देखो totally hit and miss type के बल्लेबाज है, ये आपको मैं आईपीएल से बताता आ रहा हूं कि इन पे आप भरोसा मत करिएगा, ये चलने को चलते ऐसा है कि सामने वाले सब कहते हैं कि मजा आ गया इनकी बैटिंग देख के, जब नहीं चलते तो इनका बैटिंग ऐसी होती है कि आप कहोगे कि भाई खेलना नहीं आता। तो ये ट्रेविस हेड के साथ दिक्कत है कि totally hit and miss type के बल्लेबाज है, लेकिन देखो आपको पता है इस आईपीएल में कमाल की बल्लेबाजी करी है, वो भी टाइमिंग के साथ, तो ट्रेविस हेड को टीम में रख लीजिएगा क्योंकि कब इनका बल्ला चल जाए आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन मत करिएगा, ये चीज ध्यान रख के चलिए। मिचेल मार्श देखो अभी तो इतना कंफर्म है कि एज बैट्समैन आपको खेलते हुए दिखेंगे, लेकिन मिचेल मार्श कभी भी आपको बॉलिंग करते हुए देख सकते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। और ये इंग्लैंड के आगे खेलना पसंद करते हैं, 33 का एवरेज भी है और इस मैदान पे 6 ओडीआई मुकाबलों में एक रन भी बना रखे हैं, चार विकेट भी ले रखे हैं, तो मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। ग्लेन मैक्सवेल की बात करूं तो देखो पिछले मैच में दो ओवर करे थे मैक्सवेल ने, अब आज के मैच में बॉलिंग करेंगे नहीं करेंगे इस पे थोड़ा सा डाउट रहेगा, लेकिन ये चीज ध्यान रखिए कि मैक्सवेल का बैटिंग से ना हालिया दिनों में फॉर्म बहुत ही गंदा चल रहा है। अब मैक्सवेल को अगर आपको लेना है ना ले सकते हो, लेकिन मैं एक चीज बोलूं, एक आधा मैच अभी देख लो, अगर एक आधे मैच में मैक्सवेल फॉर्म में आते हैं तब आप मैक्सवेल को ट्राई कर सकते हैं, वरना उतनी अच्छी पिक मैक्सवेल आपके लिए नहीं रहेंगे। बॉलिंग अगर करते हैं तब तो हम एक बार सोच सकते हैं इनको लेने का, लेकिन अगर आज के मैच में पता चलता है ये बॉलिंग नहीं करेंगे, प्रॉपर एज अ बैट्समैन खेलेंगे, तब आप मैक्सवेल को 100% छोड़ दीजिएगा, तब उतनी अच्छी पिक नहीं रहेंगे। मार्कस स्टोइनिस इस टाइम बहुत अच्छी फॉर्म के अंदर है, with the bat and ball दोनों से काम आएंगे, जरूर लेके चलिएगा। अभी अभी लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए कमाल की बल्लेबाजी करी है। टिम डेविड बहुत ही अच्छे फिनिशर हैं, लंबे लंबे चौके छक्के मारने चौके छक्के मारने के लिए जाने जाते हैं, बट दिक्कत क्या है, बैटिंग ऑर्डर टिम डेविड का नीचे है, इसलिए उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे। मैथ्यू वेड अच्छे फिनिशर हैं, लेकिन आपको पता है बैटिंग बहुत ज्यादा नीचे करेंगे और खाली विकेट कीपर के रूप में लेना मेरे हिसाब से मैथ्यू वेड को सही नहीं होगा, आराम से छोड़ दीजिएगा। मिचेल स्टार्क टेलेंडर्स की विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं, पेस है 140 145 के आसपास की पेस जनरेट कर लेते हैं, शुरुआती ओवर्स में मूवमेंट हासिल कर लेते हैं, शॉर्ट पिच गेंदबाजी का अच्छा खासा यूज करते हैं। अगर ऑस्ट्रेलिया की पहले बॉलिंग आती है जरूर मिचेल स्टार्क को कंसीडर कर सकते हो। नेथन एलिस अपनी पेस के लिए जाने जाते हैं, 150 के आसपास की पेस जनरेट कर लेते हैं, स्लोअर शॉर्ट पिच गेंदबाजी के लिए जाने जाते हैं, बॉलर अच्छे हैं। अगर आज के मैच में आप लोगों को पता चलता है ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करती है, ले सकते हो, क्योंकि पहले बॉलिंग के टाइम पे जनरली एक से दो विकेटें निकालते ही निकालते हैं। जैम्पा मस्ट पिक रहेंगे क्योंकि जनरली इनको एक से दो विकेट मिलती है, लेके चलिएगा। जॉश हेजलवुड कटर्स का अच्छा खासा प्रयोग करते हैं, लाइन लेंथ बहुत अच्छी रहती है, लेंथ बॉलों का अच्छा खासा प्रयोग करते हैं, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। कैमरन ग्रीन खेलेंगे नहीं, एस्टन आगर खेलेंगे नहीं, इंग्लिश खेलेंगे नहीं, पैट कमिंस खेलेंगे नहीं। अगर कैमरन ग्रीन खेलेंगे तो मैक्सवेल की जगह, और पैट कमिंस अगर खेलेंगे तो आप लोगों को पता है एलिस की जगह वो खेलते हुए दिखने वाले हैं। अब जो लोग अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े, किसका इंतजार है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। बात करते हैं अब यहां पर दूसरी टीम इंग्लैंड के बारे में। देखिए इंग्लैंड की तरफ से अगर मैं टीम न्यूज की बात करूं तो इंग्लैंड के सारे खिलाड़ी सिलेक्शन के लिए अवेलेबल हैं। अब आज के मैच में इंग्लैंड की प्लेइंग 11 क्या रहेगी, इनका बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा, वो आपको बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा। देखिए Jos Buttler Phil Salt team के लिए ओपनिंग करेंगे, वन डाउन पे विल जैक्स, टू डाउन पे जॉनी बेयरस्टो, फिर Harry Brook, Moeen Ali, Livingstone, Chris Jordan, Jofra Archer, Adil Rashid, Mark Wood. ये रहेगी इंग्लैंड की प्लेइंग 11, ये रहेगा इंग्लैंड का बैटिंग ऑर्डर। अब इन सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड देखिए और इन सभी प्लेयर में से लेना किस किस को है वो अगर मैं आपको बताऊं तो सबसे पहले खिलाड़ी हैं जॉस बटलर, बल्लेबाज अच्छे हैं, ऑस्ट्रेलिया के आगे खेलना पसंद करते हैं, 45 का एवरेज है, विकेट कीपिंग भी करते हुए दिखेंगे, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। फिल सॉल्ट की बात करो तो हालिया दिनों में फिल सॉल्ट का फॉर्म अच्छा चल रहा है, कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए बहुत ही बढ़िया बल्लेबाजी करी है, तगड़े हिटर है, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। इस मैदान पे भी रिकॉर्ड अच्छा है, 25 का औसत आपको देखने को मिलेगा। Will Jacks देखो बल्लेबाज अच्छे हैं, लेकिन totally hit and miss type के बल्लेबाज हैं, ये कब चलेंगे कब नहीं चलेंगे इसके प्रिडिक्शन आप नहीं कर सकते। देखो अगर आज के मैच में पिच रिपोर्ट में आता है कि पिच एकदम पाटा है तो आप Will Jacks को अपनी टीम में रखो। आता है कि थोड़ा सा बॉल फंस के आएगी, शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलेगा, छोड़ दीजिएगा। जहां बॉल फंस के आती है, जहां तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलता है, वहां Will Jacks का स्ट्रगल आता है, ये चीज ध्यान रखिए। जॉनी बेयरस्टो हालिया दिनों में फॉर्म ठीक ठाक चल रहा है, अगर इंग्लैंड की आज के मैच में पहले बैटिंग आती है तो आप जॉनी बेयरस्टो को ले सकते हो, सेकंड बैटिंग में उतनी अच्छे पिक नहीं रहेंगे। ऑस्ट्रेलिया के आगे खेलना पसंद करते हैं, 34 का एवरेज भी है। हैरी ब्रूक एक और totally hit and miss type के बल्लेबाज, फिनिशर बहुत अच्छे हैं, लेकिन कभी कभार इनके बल्ले से आपको बड़ी पारी देखने को मिलेगी, वरना most of the time average he performance रहती है। तेज गति से खेलने के लिए जाने जाते हैं, लेकिन कंसिस्टेंट ज्यादा नहीं है, ये चीज का ध्यान रखिएगा, आराम से छोड़ दीजिए। मोइन अली देखो बैटिंग बहुत ज्यादा नीचे करेंगे, बॉलिंग में दो ओवर करेंगे, लेकिन बहुत ज्यादा विकेट टेकर नहीं है, और वैसे भी ऑस्ट्रेलिया उतना ज्यादा स्पिन से परेशान होती नहीं है, तो आराम से छोड़ देना। लिविंगस्टन की बात करो, तगड़े हिटर हैं, अब बॉलिंग में ओवर मिलेंगे नहीं मिलेंगे इसके ऊपर थोड़ा सा यहाँ पर डाउट रहेगा, लेकिन दो ओवर की उम्मीद मैं लिविंगस्टन से भी कर रहा हूं, क्योंकि ये लेफ्ट हैंडर्स को भी बॉल करते हैं और राइट हैंडर्स को भी बॉल करते हैं, तो लिविंगस्टन अच्छे खासे ओवर कर सकते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। क्रिस जॉर्डन की बात करो, विकेट टेकर बॉलर है, पेस है, शॉर्ट पिच गेंदबाजी का यूज करते हैं, मूवमेंट हासिल करते हैं, यॉर्कर अच्छी है जॉर्डन के पास, डेथ ओवर के स्पेशलिस्ट बॉलर है, मस्ट पिक रहेंगे। जोफ्रा आर्चर अपनी पेस एंड बाउंस के लिए जाने जाते हैं, विकेट टेकर बॉलर है, लेके चलिए। आदिल रशीद अच्छे बॉलर है, और आपको बता दूं अगर आज के मैच में इंग्लैंड की टीम आप लोगों को सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करते हुए दिखती है ना, जरूर आदिल रशीद को रखिएगा, क्योंकि सेकेंड इनिंग के अंदर जो यहाँ पर ये पिच है ना बारबेडोस ब्रिजटाउन की, ये स्लो होती है, जिसकी वजह से यहाँ पर बल्लेबाजी करना आसान नहीं होता, और अगर स्लो पिच पर ऑस्ट्रेलिया वाले आदिल रशीद को खेलेंगे तो विकेट मिलने के चांसेस आदिल रशीद के बढ़ जाएंगे। मार्क वुड अपनी पेस एंड बाउंस के लिए जाने जाते हैं, फॉर्म तो उतना अच्छा नहीं है, लेकिन विकेट टेकर बॉलर है, ट्राई आप मार्क वुड को कर सकते हो अगर पहले बॉलिंग आती है। Sam Curran, Ben Duckett, Reece Topley में से कोई भी आपको खेलता हुआ नहीं दिखेगा, ये चीज यहाँ पे ध्यान रख के चलिएगा। दोस्तों अब देखते हैं आज के मैच में हमारी ड्रीम इलेवन की टीम क्या रहेगी। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में जॉस बटलर, फिल सॉल्ट को पिक करेंगे। बैटिंग सेक्शन में Mitchell Marsh, David Warner, Jonny Bairstow को पिक करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में मार्कस स्टोइनिस को पिक करेंगे। बॉलिंग सेक्शन में Mitchell Starc, Adam Zampa, Hazlewood, Jofra Archer, Chris Jordan को पिक करके चलेंगे। अब आप कहोगे भाई आपने ट्रेविस हेड को अपनी टीम में नहीं लिया, देखो यहां पर बिल्कुल पाटा ट्रैक नहीं होते और हेड का जो बल्ला ज्यादातर चलता है वो पाटा ट्रैक्स के ऊपर चलता है, इसलिए मैंने जॉनी बेयरस्टो को पिक करा है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के आगे खेलना पसंद करते हैं, 35 का एवरेज है। अगर आप इनकी जगह ट्रेविस हेड को लेना चाहते हो ले सकते हो, वरना और कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। बाकी एक चेंज और बता दूं, अगर जैम्पा की जगह आदिल रशीद को लेना है उनको कंसिडर कर सकते हो।
बाकी सब कुछ टीम में बढ़िया मैंने पिक करे हैं, कोई ज्यादा दिक्कत की बात आपको नहीं होने वाली। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करो तो देखो मार्कस स्टोइनिस सबसे सेफ ऑप्शन है कैप्टनसी के लिए, क्योंकि तीसरे डाउन पे बैटिंग भी दे रहे हैं और साथ ही साथ आपको तीन ओवर की बॉलिंग भी दे रहे हैं, तो कैप्टनसी के सबसे सेफ ऑप्शन। वाइस कैप्टनसी मैं बटलर को दे रहा हूं क्योंकि विकेट कीपिंग का भी एडवांटेज देंगे और 54 का एवरेज भी ऑस्ट्रेलिया के आगे, इसलिए वाइस कैप्टनसी इनको दे रहा हूं। आप यहाँ पे अगर वाइस कैप्टनसी देना चाहो तो आप वार्नर को भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। आपके पास यहाँ पर जोफ्रा आर्चर भी है ऑप्शन वाइस कैप्टनसी के लिए और मिचेल स्टार्क मिचेल मार्श को भी आप वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, लेकिन रिस्की रहेंगे, लेकिन अगर बॉलिंग करने आ गए तो इनको भी वाइस कैप्टन करना सफल हो जाएगा, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, जब तक के लिए bye bye, thank you so much दोस्तों।